Hello friends, welcome to your own channel ABC about English and this is Aparna. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Abstract noun से रिलेटेड एक अनदर एक्सरसाइज। आज हम करने वाले हैं underline Abstract noun. इससे पहले कि एक्सरसाइज स्टार्ट करें, क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करें, हम जान लेते हैं कि Abstract noun क्या होते हैं। सो, वैसे तो Abstract noun या नाउन कहें और नाउन के अदर अदर टाइप कहें, वो सभी वीडियोस चैनल पर अवेलेबल हैं। इससे रिलेटेड एक्सरसाइजेस भी चैनल पर आपको मिल जाएंगी, वहां से जाके आप देख सकते हैं अगर आपको और एक्सप्लोर करना है इस टॉपिक को। सो, इससे पहले कि हम क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करें, चलिए समझ लेते हैं कि Abstract noun क्या होते हैं। Abstract noun का मतलब होता है ऐसे नाउन जो टच नहीं किए जा सकते, सिर्फ उन्हें फील किया जा सकता है। जो कॉमन सेंसेस, जो आपके फाइव सेंस ऑर्गन्स हैं, उनके द्वारा सेंस नहीं किए जा सकते हैं, टच नहीं किया जा सकता है, सिर्फ फील किया जा सकता है। ऐसे नाउन को हम Abstract noun कहेंगे। नाउन क्या होते हैं? सिंपली नेम को नाउन कहते हैं। Noun is the naming word, ठीक है। नाउन क्या है? नेमिंग वर्ड है, ठीक है। आपके पास कुछ Sentences होंगे और Sentences में आ, कुछ नाउन या अदर पार्ट्स ऑफ स्पीच से रिलेटेड भी चीज़ें हो सकती हैं। अब आपको सिंपल क्या करना है, Abstract noun को अंडरलाइन करना है, ठीक है। बात क्लियर हुई, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सो, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Ramesh success brought his mother a lot of happiness. अब देखिए रमेश यहाँ पर नाउन है, किस टाइप का नाउन है रमेश? प्रॉपर नाउन है, ठीक है, किसी का नाम है। सक्सेस यानी होता है सफलता। क्या होती है? सफलता। सफलता को आप टच कर सकते हैं क्या? सफलता को टच नहीं किया जा सकता। तो ये क्या है हमारा, ये क्या है? Abstract noun है, Abstract noun है, ठीक है। मदर भी यहाँ पर नाउन है, देखिए ब्रॉट तो लाना होता है, वो वर्ब हो जाएगी। तो मुझे नेक्स्ट नाउन दिख रहा है मदर, और मदर किस टाइप का नाम नाउन है? कॉमन नाउन है, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं हैप्पीनेस। हैप्पीनेस को भी यानी खुशी होती है, हैप्पीनेस का मतलब क्या होता है? खुशी। और खुशी को भी हम क्या कर सकते हैं? टच नहीं कर सकते, सिर्फ फील कर सकते हैं। तो ये भी हमारा क्या हुआ? Abstract noun हुआ। सो, इस सेंटेंस में टोटल फोर नाउन्स थे, उसमें से दो Abstract noun थे और उन्हें मैंने अंडरलाइन कर दिया है। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करें तो I asked for help, मैंने उनकी हेल्प मांगी फॉर my teacher, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हेल्प नाउन भी होता है और वर्ब भी होती है, हेल्प। अब यहाँ पे आस्क्ड ऑलरेडी मांगने के लिए आ गया है, तो यहाँ सहायता। सो हेल्प का क्या मतलब होता है? सहायता या मदद, ठीक है। अब ये किस टाइप का नाउन है? सहायता को हम टच तो नहीं कर सकते, तो ये क्या किस टाइप का नाउन है? Abstract noun है। Abstract noun को हमें अंडरलाइन करना है। नेक्स्ट नाउन मुझे एक टीचर भी दिख रहा है, बट ये टीचर जो है वो कॉमन नाउन आता है, ठीक है। हर टीचर को हम टीचर कह सकते हैं, तो इस हिसाब से ये कॉमन नाउन हो गया। सो नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं। I find satisfaction in doing task well, ठीक है, इस तरीके से सेंटेंस है। अब आ, मुझे क्या मिलती है? मुझे सेटिस्फैक्शन मिलती है मुझे संतुष्टि मिलती है अच्छे से काम करने में, ठीक है, टास्क को अच्छे से करने में। तो यहाँ पर देखिए सेटिस्फेक्शन noun है हमारा, टास्क noun है, ठीक है। अब बात करते हैं इनमें से Abstract noun कौन सा है। तो देखिए सेटिस्फेक्शन जो है वो हमारा Abstract noun है। इसका क्या मतलब होता है? संतुष्टि होता है, ठीक है, संतुष्टि। अब इसे हम छू तो नहीं सकते संतुष्टि को, ठीक है। तो ये हमारा किस टाइप का noun हुआ? Abstract noun हुआ। टास्क एक कॉमन noun है, ठीक है, हर टास्क को टास्क कह सकते हैं। I lost my purse, मैंने अपना पर्स खो दिया because of his carelessness, careless उसकी केयरलेसनेस के कारण मैंने अपना पर्स खो दिया। अब यहाँ पर मुझे पर्स और केयरलेसनेस दोनों ही noun दिख रहे हैं, पर पर्स हमारा कॉमन noun है, ठीक है, पर केयरलेसनेस हमारा किस टाइप का noun है? Abstract noun है, इसे हम टच नहीं कर सकते। लापरवाही मतलब होता है इसका, लापरवाही। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करें तो Mona is afraid of darkness, Mona को डर लगता है किससे? अंधेरे से। डार्कनेस यहाँ पर किस टाइप का noun है? Abstract noun है, इसका मतलब होता है अंधकार या अंधेरा, ठीक है। मोना भी noun है पर मोना प्रॉपर noun है, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। सो, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है I can hear movement in the corridor, is a thief. So मैं कॉरिडोर में हलचल सुन सकता हूँ, क्या ये थीफ है? ठीक है, इस तरीके का सेंटेंस है। अब यहाँ पर मूवमेंट मुझे दिख रहा है, यानी कि हलचल, यानी आवाजाही, इसी तरीके से कह सकते हैं, ठीक है। तो हलचल मुझे दिख रही है, क्या दिख रही है? हलचल सुनाई दे रही है। तो ये हमारा Abstract noun हुआ। कौन सा noun हुआ? Abstract noun हुआ। कॉरिडोर हमारा कॉमन noun हो गया। कॉरिडोर में हमें अंडरलाइन नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि ये कॉमन noun है, Abstract noun नहीं है। noun जरूर है बट एब्स्ट्रैक्ट नहीं है, ये कॉमन noun है। थीफ भी कॉमन noun है, ठीक है। सो नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। महात्मा गांधी, महात्मा गांधी भी एक noun है, महात्मा गांधी प्रॉपर noun है। Fought for India's freedom, India की फ्रीडम के लिए, आज़ादी के लिए लड़े थे, आज़ादी, ठीक है। आज़ादी को आप छू सकते हो क्या? नहीं छू सकते, ठीक है। पर ये भी क्या है? noun है। और noun किस टाइप का है? एब्स्ट्रैक्ट टाइप का है, Abstract noun का है, कहा जाएगा इसको। इंडिया हमारा प्रॉपर noun में चला जाएगा, ठीक है। I believe in the prisoners innocence, innocence का मतलब होता है बेगुनाही, ठीक है, या मासूमियत, ठीक है, मासूमियत कह, कह लीजिए या फिर बेगुनाही। तो मुझे प्रिजनर्स की मासूमियत पर, बेगुनाही पर बिलीव है, यकीन है, ठीक है। इस तरीके का सेंटेंस है। तो यहाँ पर इनोसेंस जो है उसे हम टच नहीं कर सकते हैं। तो ये किस टाइप का noun हुआ? ये एब्स्ट्रैक्ट टाइप का noun हुआ। प्रिजनर्स जबकि कॉमन noun में आएगा।
We should not show jealousy when other are successful. अगर दूसरे सक्सेसफुल हैं तो हमें जेलसी शो नहीं करना चाहिए। ईर्ष्या, जेलसी को क्या कहते हैं? ईर्ष्या। ठीक है, ईर्ष्या हमारा Abstract noun है। अब यहाँ पे सिर्फ सक्सेस होता तो हम इसको Abstract noun कह सकते थे, पर यहाँ पे फुल भी है जो कि इसे एडजेक्टिव बना देता है, तो इसे भूल कर भी नाउन मत कंसीडर करिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अदर चलते हैं। सो लास्ट सेंटेंस की बात करें तो मैं ये लास्ट सेंटेंस आपके ऊपर छोड़ती हूँ। मैं सो लास्ट सेंटेंस में आपकी कोई हेल्प नहीं करूँगी, आपको इस सेंटेंस में Abstract noun फाइंड करना है। ठीक है, हमारा लास्ट सेंटेंस है few students received awards for their bravery. So इस सेंटेंस में मुझे थ्री नाउन दिख रहे हैं। ठीक है, उनमें से एक Abstract noun है और वही Abstract noun आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, I am waiting for your reply. So यही आज का वीडियो एंड होता है और अगर आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए अगर आपको इसी तरीके के वीडियोस देखना पसंद है और सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन चाहते हैं तो। सो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं अपर्णा आपसे विदा चाहूँगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, see you.
So how was it? You like it? Right? Yippee! Comment us if you have any doubt. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. We will meet in the next video. Goodbye.